पेट की कमर की चर्बी पिघलाकर वेट को कम करने के लिए आज हम किचन के ही पांच ऐसे मसालों का यूज़ करेंगे जो फास्ट वेट लूज़ करने में हेल्प करेंगे। दो मिनट की सिंपल सी एक्सरसाइज जो कोई भी कर सकता है। ये दोनों चीज़ें आपको नहीं भी करनी है तो एक आयुर्वेदिक दवाई मैं आपको बताऊंगी जो आपके metabolism को बूस्ट करेगी, क्रेविंग को कम करने में हेल्प करेगी। लास्ट में ऐसे कौन से ज़रूरी पांच काम है जो करने से आपका फास्ट वेट लूज होगा, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दो मिनट सिंपल सी एक्सरसाइज से स्टार्ट करते हैं। ये जो एक्सरसाइज होती है घर में वॉल के पास खड़े रहकर करना है। दिन भर में कभी भी जो भी आपको टाइम कंफर्ट लगता है तब आप ये एक्सरसाइज कर सकते हैं। जब भी आप ये एक्सरसाइज स्टार्ट करेंगे तो वॉल के पास खड़े रहना है, दोनों पैरों में साधारण सा इस प्रकार से गैप रखना है, बिल्कुल रिलैक्स खड़े रहना है, अंदर सांस भरनी है, रिलैक्स हो जाना है। फिर दोनों हाथों को आपको पीछे की वॉल को टच करना है इस प्रकार से मुड़कर, दोनों तरफ से इस प्रकार से ये एक्सरसाइज करेंगे कंटिन्यू टू मिनट्स तक। जब भी आप ट्वेंटी सेकेंड करते हैं फिर थोड़ा रिलैक्स हो जाए, फिर से ये करें, इसे कंटिन्यू टू मिनट्स तक करना है स्टार्टिंग में। धीरे धीरे फाइव मिनट्स तक आप इसे बढ़ा सकते हैं। बिल्कुल पाँच मिनट भी रेगुलर एवरी डे कर लेते हैं तो तुरंत ये आपके belly fat कम करने में, कमर की चर्बी घटाने में, वेट को कम करने में ज़बरदस्त रिजल्ट देता है। आपका बॉडी शेप सुधारने में भी इसके ज़बरदस्त रिजल्ट मिलते हैं। एवरी डे करें, गैप नहीं करना है, मॉर्निंग में कर ले या फिर दिन भर में जो भी टाइम कंफर्ट लगता है तब आप कर सकते हैं। अब देखेंगे ऐसी एक आयुर्वेदिक दवाई जो आपके metabolism को बूस्ट करती है, क्रेविंग को कम करती है, फास्ट वेट कम करने में हेल्प करती है। आजकल की भागदौड़ की ज़िंदगी में weight management करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है, फिर वो क्रेविंग को कम करना हो या फिर सस्टेनेबल वे में वेट को लूज़ करना हो या फिर एक नेचुरल सोल्यूशन ढूंढना हो, जर्नी आसान नहीं होती। वेट लूज करने के लिए garcinia cambogia, green coffee extract, काली जीरी, त्रिफला, पिपरिन जैसे जो हर्ब्स होते हैं वो बहुत ही पावरफुल होते हैं। इसी वजह से आज मैं आपको इंट्रोड्यूस करना चाहती हूँ Fytika Let It Melt से। इसमें ये सारे इंग्रेडिएंट्स हैं, लेकिन सिर्फ इंग्रेडिएंट्स ही नहीं तो इसे बिल्कुल केयरफुली सिलेक्ट किया गया है इनके weight management प्रॉपर्टीज़ के लिए। Fytika Let It Melt सिर्फ weight management का एक सोल्यूशन है ऐसा नहीं है, तो ये एक हेल्दी और नेचुरल तरीके से अपने गोल्स को अचीव करने का वे है। Fytika Let It Melt को स्पेशल क्या बनाता है? सबसे पहले बात तो ये ग्रेजुअल सस्टेनेबल weight management पर फोकस करता है। ये आपके metabolism को बूस्ट करता है, फैट को बर्न करने में हेल्प करता है और इसके साथ ही क्रेविंग को कम करने में ज़बरदस्त रिजल्ट देता है। इसे यूज़ करने का तरीका भी काफ़ी आसान है। रेगुलर दो टैबलेट आपको दिन में दो टाइम इसे लूक वार्म वाटर के साथ ही लेना है। प्रीफरेबली मील से थर्टी मिनट्स पहले लेना है और बेस्ट रिजल्ट के लिए सिक्सटी डेज तक इसे कंटिन्यू करना है। दिन भर हाइड्रेट रहना भूलना नहीं है। Fytika Let It Melt के साथ आप ना सिर्फ अपना वेट गोल्स अचीव कर रहे हो बल्कि आपके ओवरऑल वेल बीइंग का भी ध्यान रख रहे हो। अगर आप इसे बाय करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन की लिंक से आप इसे परचेस कर सकते हैं। अब देखेंगे किचन के कौन से ऐसे पांच मसाले हैं जो हमारा फास्ट वेट लूज करने में हेल्प करेगा। इसका यूज किस प्रकार से करना है वो भी देख लेते हैं। इन पांच मसालों का यूज़ करने के लिए सबसे पहले हमें एक गिलास पानी लेना है। सेम गैस पर इसे उबालने के लिए रखना है। इसमें आधा स्पून जीरा ऐड करेंगे। जीरा हमारे किचन में हमेशा अवेलेबल होता है जो फास्ट फैट को बर्न करने में हेल्प करता है।
जीरा में थाइमोल नाम का एक यौगिक पाया जाता है जो एंजाइमों को उत्तेजित करता है और पाचक रस को ज़्यादा बेहतर प्रमाण में स्त्राव करने में बढ़ावा देता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाते हैं। हमने जो भी खाना खाया है उसे सही से डाइजेस्ट करने में हेल्प करता है और फास्ट फैट को बर्न करने में हेल्प करता है। सेकेंड इंग्रेडिएंट हम इसमें एक इंच का अदरक का टुकड़ा कूट कर पीस कर ऐड कर देंगे। ये हमारे बॉडी सूजन को कम करता है। इसमें एंटी इन्फ्लामेटरी गुण होते हैं, एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाते हैं, इम्यूनिटी को बूस्ट करता है। इसके साथ ही हमारे क्रेविंग को कम करता है, फैट्स को बर्न करने में हेल्प करता है, फास्ट वेट लूज करने में इसके ज़बरदस्त रिजल्ट मिलते हैं। थर्ड इंग्रेडिएंट हम इसमें ऐड करेंगे सात से आठ मेथी दाना। मेथी दाना बस इतना ही लेना है, ज़्यादा नहीं, इतना ही हमारे फैट्स को बर्न करने में वर्क कर जाता है। आप अगर रात में सात से आठ मेथी दाना पानी में सोख करके रखते हैं, मॉर्निंग में चबा कर इसे खा लेते हैं तो ये भी आपके फैट को बर्न करने में हेल्प करेगा, क्योंकि इसमें ढेर सारे एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाते हैं, जिंक होता है, आयरन पाया जाता है, कैल्शियम होता है और ऑल हेल्थ के लिए तो ये बेस्ट होता ही है। फैट को फास्ट बर्न करने में हेल्प मिलती है, हमारे पाचन में ये सुधार लाता है। इसमें ढेर सारा फाइबर जो होता है और इसके साथ ही मॉर्निंग में सही से पेट साफ करने में, ब्लड शुगर लेवल को नियंत्रित रखने में भी इसके ज़बरदस्त रिजल्ट मिलते हैं। फोर्थ इंग्रेडिएंट हम इसमें ऐड करेंगे एक इंच का दालचीनी का टुकड़ा, सिनेमन। ये जो सिनेमन होता है स्पेसिफिक हमारे पेट के आसपास जो चर्बी बढ़ती है उसे पिघलाने में हेल्प करता है, बॉडी इन्फेक्शन को कम करता है। इसमें ढेर सारे पोषक तत्व होते हैं, नियासिन होता है, थायमिन होता है, एंटी इन्फ्लामेटरी गुण होते हैं, एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाते हैं जो फास्ट वेट को कम करने में हेल्प करता है। लास्ट इंग्रेडिएंट हम इसमें दो पिंच हल्दी ऐड करेंगे। हल्दी में करक्यूमिन तत्व होता है जो मेटाबॉलिक इन्फेक्शन को कम करने में हेल्प करता है, पेट के विकारों को कम करता है। इसमें एंटी इन्फ्लामेटरी, एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाते हैं जो हमारे ओवरऑल हेल्थ के लिए भी काफ़ी बेस्ट होता है। फैट को तो ये बर्न करता ही है, इसके साथ ही हमारे स्किन के लिए, हेयर्स के लिए भी काफ़ी फायदेमंद होता है। ये सारे किचन के पांच मसाले एक गिलास पानी में आपको दो बाफ आने तक सिम गैस पर अच्छे से उबाल लेना है। फिर बाद में गैस की फ्लेम बंद कर देनी है। गुनगुना होने के बाद इसे छान कर ये आप मॉर्निंग में खाली पेट पी सकते हैं या फिर रात में सोने से पाँच मिनट पहले भी आप इसे पी लेते हैं। जो भी टाइम आपको दिन भर में एक टाइम कंफर्ट लगता है तो आप इसे पिए। रेगुलर वन मंथ तक इसे कंटिन्यू करना है। आपके फैट को बर्न करने के लिए इसके ज़बरदस्त रिजल्ट मिलेंगे, लेकिन दिन में एक टाइम ही पीना है, ज़्यादा नहीं। रात में जब भी आप इसे यूज़ करते हैं तो आपका खाना वन आवर पहले हो जाना चाहिए। इस पानी की खासियत ये है कि आपने जो ये पांच मसाले उबाल लिए हैं तो ये आपने जो भी खाना खाया है उसे ठीक से डाइजेस्ट करता है, मॉर्निंग में ठीक से पेट साफ करता है, आपके आंतों में जो भी मैल फंसा है उसे ठीक से बाहर फेंकता है और सारी गंदगी बाहर होने के कारण आपके फैट्स बर्न होने लगते हैं, वेट कम होता है। अब देखेंगे आयुर्वेदिक दवाई जो आपके weight management में हेल्प करेगा, क्रेविंग को कम करेगा, metabolism को बूस्ट करेगा।
इसमें हमें त्रिफला चूर्ण लेना है जो मार्केट में आसानी से अवेलेबल हो जाता है। ये मैंने घर में ही बनाया है सही से प्रमाण में। इसमें आंवला, बहेड़ा और हरड़ पाई जाती है जो बिल्कुल सही क्वांटिटी में इसमें मिक्स किया जाता है और इसका पाउडर बनाया जाता है। मैंने इसे घर में ही बनाया है। ये जो त्रिफला पाउडर होता है ये आपके फास्ट वेट लूज़ करने में हेल्प करता है। इसे आपको रात में सोने से पहले या फिर मॉर्निंग में खाली पेट भी आप एक ग्लास गुनगुने पानी के साथ इसे आप पी सकते हैं। जैसे भी मैंने जो आपको पाँच मसालों का पानी बताया है वो अगर आपने रात में पिया है तो त्रिफला पाउडर जो होता है, मतलब ये जो दवाई है, ये आपको मॉर्निंग में खाली पेट आप ले सकते हैं। कोई भी एक टाइम आप चूज़ कर सकते हैं कि आपको आप मैंने जो रेमेडी पाँच मसालों की बताई है वो कब लेना है और ये दवाई कब लेनी है। अब देखेंगे वेट कम करने के लिए रात में करने वाले पाँच ज़रूरी काम। फर्स्ट काम, रात में आपका जैसे भी खाना हो जाता है तो 15 मिनट्स के बाद आपको शतपावली करना है, मतलब 100 कदम चलना है। आजकल कई लोगों की आदत हो चुकी है खाना जैसे भी खा लेते हैं तो लुढ़क जाते हैं, मतलब सो जाते हैं, तो इससे डाइजेशन पर बुरा इफेक्ट पड़ता है। जैसे भी खाना खाए तो 100 कदम चलेंगे या फिर घर में भी आप अदर एक्टिविटीज़ कर लेते हैं बिल्कुल 10 से 15 मिनट्स की, तो काफ़ी है आपके डाइजेशन में, ये काफ़ी इम्प्रूव करता है और आपने जो भी खाना खाया है सही से डाइजेस्ट होता है, वेट नहीं बढ़ेगा, पेट नहीं बढ़ेगा। सेकेंड इंपॉर्टेंट काम क्या करेंगे, रात में जैसे भी आप खाना खा लेते हैं तो उसके वन आवर के बाद आपको एक कप ग्रीन टी पीना है। ग्रीन टी में ढेर सारे एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाते हैं जो आपके फैट्स को बर्न करने में और आपकी बॉडी को डिटॉक्स करने में हेल्प करता है। जो भी विषैले पदार्थ होते हैं बॉडी से बाहर निकल जाते हैं तो पूरी बॉडी का जो फंक्शन होता है वो सही से चलता है और ओवरऑल हेल्थ के लिए काफ़ी बेस्ट होता है। रात में सोने से पहले एक कप ग्रीन टी ज़रूर पिए। थर्ड काम, आपको रात में शुगर और स्टार्च युक्त जो भी चीज़ें होती है उसे कम्प्लीटली अवॉइड करना है। यही हमारे वेट को बढ़ाने में कारण बनती है। इसलिए शुगर वाली चीज़ें, मतलब जो भी मीठी चीज़ें होती है वो आपको खाना पसंद है तो शाम के चार बजे से पहले आपको इसे खाकर फिनिश कर देना है। जितना भी शुगर वाली चीज़ें आप अवॉइड करेंगे उतना ही आपके वेट कम करने में ये हेल्प करेगा। इसलिए शुगर और स्टार्च युक्त चीज़ें रात में ना खाएं। फोर्थ काम, रात का खाना सात बजे तक, साढ़े सात बजे तक, ज़्यादा से ज़्यादा आठ बजे से पहले आप कर लेते हैं तो इससे आपके वेट कम करने में इसके इफेक्टिव रिजल्ट मिलेंगे। खाने के और सोने के बीच में टू आवर्स का गैप होना चाहिए। ये टू आवर्स में डाइजेशन की प्रोसेस कंप्लीट हो जाती है। फिर जैसे भी आप सोते हैं तो एक काम कंप्लीट होने के कारण हमारे बॉडी पर, हमारे लीवर पर, किडनी पर लोड नहीं आता और सारे फंक्शन नियंत्रित हो जाते हैं। हमारी बॉडी अंदर से क्योर होती है नींद में। रात में तली भुनी चीज़ें, ऑयली स्पाइसी, जो भी स्पाइसेस आप रात में खाते हैं तो हमारी रात में नींद में एसिडिटी बढ़ती है, जलन बढ़ती है और हमारी नींद डिस्टर्ब होती है। और वेट कम करना अगर चाहते हैं तो नींद पूरी होना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसलिए रात में ऑयली स्पाइसी चीज़ों को अवॉइड करना है, ज़्यादा बेहतर होगा। तो फ्रेंड्स, ये सारी इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगती है, ये पांच मसालों का आप यूज़ करते हैं जो, जो मैंने पहले एक्सरसाइज बताई है वो आप कंटिन्यू करते हैं, और जो फाइव ऐसे रात में ना करने वाले काम जो मैंने आपको बताए हैं और जो करना चाहिए वो जो सारी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको दी है वो अगर आपको अच्छी लगती है, इसमें से कौन सा टॉपिक ज़्यादा बेहतर लगता है वो मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताना है। स्वस्थ रहे, मस्त रहे, हेल्दी रहे। Thank you so much.